नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube channel bhakti gyan tyohar में स्वागत है। आज मैं आपको वैशाख सोमवार की कहानी सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय जरूर लिखिए। साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। अब सुनिए ये कहानी। किसी गांव में एक बूढ़ी माई अपने बेटे और बहू के साथ रहती थी। जब वह बूढ़ी माई बहुत छोटी थी तभी से उसने अपने माता-पिता को भगवान शिव की पूजा पाठ करते हुए देखा था। तभी से वह भी भगवान शिव की परम भक्त बन गई। वह दस वर्ष की थी, लेकिन थी बहुत समझदार। वह अपने माता-पिता के साथ भगवान शिव के मंदिर जाती तो वह देखती थी कि उसके माता-पिता भगवान शिव से पुत्र मांगते थे। तब एक बार की बात है, उसके माता-पिता से मंदिर के पुजारी ने कहा कि अगर तुम्हें पुत्र की कामना है तो तुम पशुपतिनाथ के नाम के पांच सोमवार का व्रत करो। फिर लड़की के माता-पिता ने पशुपतिनाथ के नाम के पांच सोमवार के व्रत किए और वह लड़की भी अपने माता-पिता के साथ पूजा करने जाने लगी। पांच सोमवार पूरे होते ही उसकी मां गर्भवती हो गई और नौ महीने के बाद उसके उसने एक पुत्र को जन्म दिया। इस चमत्कार को देखकर उस लड़की की आस्था भगवान शिव में और बढ़ गई। भगवान शिव में और बढ़ गई। अब तो वह लड़की घंटों बैठकर भगवान शिव का पूजा पाठ किया करती थी। अपनी बेटी को पूजा पाठ करते देख उसके माता-पिता बहुत खुश होते थे। वह लड़की अब पूरे समय शिव मंदिर में ही बैठी रहती थी। वह घर बुलाने पर ही जाती थी। पूरे गांव के लोग अपने बच्चों को उसका उदाहरण देते थे। उस समय बच्चे जब ग्यारह बारह साल के होते थे तभी उनका विवाह कर दिया जाता था। तो उस लड़की का भी बारह वर्ष में विवाह हो गया और जब वह चौदह वर्ष की हुई तो उसका गौना हो गया। जब वह सोलह वर्ष की हुई तो उसे एक पुत्र भी हो गया। उसका पुत्र चार साल का हुआ ही था कि उसके पति की किसी बीमारी के कारण मृत्यु हो गई। उसने मेहनत मजदूरी करके अपने बेटे का पालन पोषण किया और उसे पढ़ाया लिखाया। धीरे धीरे समय बीता और लड़का विवाह योग्य हो गया। उसने अपने बेटे का विवाह कर दिया, लेकिन वह भगवान शिव का पूजा पाठ करती रही। उसने छोटी सी उम्र में ही बड़े बड़े दुख देखे, लेकिन उसकी हिम्मत नहीं टूटी। इसी तरह समय बीतने लगा और एक दिन की बात है, वह बूढ़ी माई भगवान शिव की पूजा करके घर आई तो उसके बेटा बहू ने कहा, माँ, इतना पूजा पाठ क्यों करती हो? तुम्हें भगवान शिव ने दिया ही क्या है? आज मैं जो कुछ भी हूँ आपकी मेहनत से हूँ। भगवान शिव ने तुम्हारे लिए किया ही क्या है? तब उस बूढ़ी माई ने कहा कि मैंने कभी भगवान की पूजा सेवा इसलिए नहीं की कि मुझे बदले में कुछ मिले। मैंने अपनी खुशी के लिए भगवान शिव का पूजा पाठ किया और सेवा की। इससे मुझे खुशी मिलती है। पूजा पाठ करने के बाद मेरा मन शांत रहता है, मेरा दिन अच्छा निकलता है। जैसे एक माँ बच्चे का पालन पोषण करती है और बदले में बच्चे से कुछ नहीं चाहती, वैसे ही मैंने भगवान शिव का पूजा पाठ किया है। उस दिन बूढ़ी माई बहुत दुखी हो गई। उस दिन वैशाख मास का बड़ा सोमवार था। वह सोचने लगी कि मैंने कभी नहीं सोचा था कि यह दिन भी देखना पड़ेगा कि मेरे बेटा बहू ही मेरी भक्ति पर सवाल जवाब करेंगे। मैंने कभी भी पूजा पाठ इसलिए नहीं किया कि मुझे भगवान से कुछ चाहिए। महादेव जी तो बिना मांगे ही सब कुछ दे देते हैं। अगर मुझे जीवन में दुख मिले हैं तो वह भी मेरी किस्मत थी, मेरे कर्म थे, वो तो सबको ही भोगने पड़ते हैं। उस दिन उसका मन बहुत दुखी हो गया। तब उसने एक कागज लिया और उस पर लिख दिया कि बेटा, मैं भगवान शिव से मिलने जा रही हूँ। अब मैं घर तभी वापस आऊंगी जब मुझे भगवान शिव और माँ पार्वती के दर्शन हो जाएंगे, अन्यथा मैं घर नहीं आऊंगी। अगर मैं घर न आऊं तो तुम दोनों दुखी मत होना, समझना कि हमारा साथ यहीं तक था। बूढ़ी माई घर से निकल गई। चलते चलते उसे शाम हो गई और वह एक जंगल में पहुंच गई। जंगल में बहुत अंधेरा था, जंगली जानवरों की आवाजें आ रही थी, लेकिन बूढ़ी माई डरी नहीं, बल्कि वह सोचने लगी कि जंगल में यदि कोई जंगली जानवर खा जाएगा तो कोई बात नहीं, उसका भी पेट भर जाएगा। वैसे अब मुझे जीने की इच्छा ही नहीं है, मैं इसे ही अपना भाग्य समझ लूंगी। उधर कैलाश पर माँ पार्वती और भगवान शिव यह सब देख रहे थे। माँ पार्वती ने भगवान शिव से कहा, हे प्रभु, ये आपकी सच्ची भक्त है और इसने आपके और मेरे दर्शन के लिए अपना घर बार छोड़ दिया है। अब हमें ही इसकी मदद करनी होगी। अब आप इसकी और परीक्षा मत लीजिए। तब भगवान शिव ने कहा, हे देवी, अभी इसे दर्शन देने का समय नहीं आया है, लेकिन तुम इसकी मदद के लिए भेष बदलकर पृथ्वी पर पहुंच जाओ और जैसा मैं कहूं वैसा ही करो। तब माँ पार्वती ने वैसा ही किया। माँ ने बूढ़ी औरत का भेष धारण किया और उसी जंगल में पहुंच गई। तभी उस बूढ़ी माई को जंगल में एक झोपड़ी दिखाई दी। बूढ़ी माई झोपड़ी के पास गई तो उन्हें एक बूढ़ी औरत दिखाई दी। वह औरत और कोई नहीं बल्कि माँ पार्वती ही थी। उस बूढ़ी माई ने माँ पार्वती से कहा, बहन, आज रात मुझे यहाँ आश्रम मिलेगा, मैं सुबह होते ही यहाँ से चली जाऊंगी। माँ पार्वती तो उसकी मदद करने ही आई थी, तो उन्होंने कहा, हाँ बहन, तुम जब तक चाहो यहाँ रह सकती हो। तब उस बूढ़ी माई ने कहा, नहीं बहन, मुझे सुबह ही जाना है, मुझे बहुत दूर जाना है। तब माँ पार्वती ने कहा, बहन, तुम्हें कहाँ जाना है? तब उस बूढ़ी माई ने कहा, मुझे भगवान शिव और माँ पार्वती से मिलना है। मैं उनसे मिलने के लिए ही अपना घर छोड़कर आई हूँ। अब मैं घर तभी जाऊंगी जब मुझे भगवान शिव और माँ पार्वती के दर्शन हो जाएंगे। तब माँ पार्वती ने कहा, बहन, तब तो मेरी और तुम्हारी मंजिल एक ही है। मैं भी भगवान शिव से मिलना चाहती हूँ, तो तुम भी वही करो जो एक साधु ने मुझे करने के लिए कहा है। तब वह बूढ़ी माई बोली, बहन, जल्दी बताओ क्या करना है, मैं वह सब करूंगी। तब माँ पार्वती ने कहा कि आज वैशाख माह का पहला सोमवार है। वैशाख मास में कभी चार तो कभी पांच सोमवार आते हैं। वैशाख मास में व्रत, पूजा पाठ और दान करने से भगवान शिव बहुत प्रसन्न होते हैं और सभी मनोकामनाएं पूरी करते हैं तथा अपने भक्तों को दर्शन भी देते हैं। तो वह बूढ़ी माई बोली, बहन, आज तो मैं सुबह से ही भूखी हूँ, मैंने कुछ भी नहीं खाया, बस एक गिलास पानी पिया है। तब माँ पार्वती ने बूढ़ी माई को झोपड़ी में बिठाया और खाने को कंदमूल फल दिए। दोनों व्रत खोलकर शिवजी की बातें करते करते सो गईं। सुबह बूढ़ी माई को जल्दी उठने की आदत थी तो वह उठ गईं। झोपड़ी के बाहर आई तो उन्हें एक झरना बहता हुआ दिखाई दिया। बूढ़ी माई ने वहां स्नान किया और भगवान शिव की पूजा की और फिर वापस झोपड़ी में आ गई। बूढ़ी माई ने देखा कि ये तो अभी भी सो रही हैं, लेकिन ये तो कहीं से बूढ़ी नजर नहीं आ रही। इनके चेहरे पर अनोखा तेज है, इनका तेज तो किसी देवी की भांति चमक रहा है। तभी माता पार्वती की आंख खुल गई और माता पार्वती के मुंह से पहला शब्द ओम निकला। तब माँ पार्वती ने कहा कि बहन, रात में देर से सोई थी, इसलिए मुझे उठने में देर हो गई। तब बूढ़ी माई ने कहा कि बहन, कोई बात नहीं, लेकिन तुम मुझे बताओ कि तुम कौन हो और इस घने जंगल में झोपड़ी बनाकर क्यों रहती हो? तुम्हारे परिवार वाले, तुम्हारे पति सब कहाँ हैं? तब माँ पार्वती ने मनगढ़ंत कहानी सुना दी। इसी तरह समय बीतने लगा। पूरे वैशाख मास में उन्होंने स्नान किया और भगवान शिव का पूजा पाठ किया। वैशाख के सोमवार का व्रत किया। वैशाख पूर्णिमा का दिन था।
और भगवान शिव की माया से बूढ़ी माई देर तक सोती रही और माँ पार्वती जल्दी उठ गई। तभी भगवान शिव झोपड़ी के बाहर पहुंच गए। जब माँ पार्वती ने भगवान शिव को देखा तो वह बाहर आई और भगवान शिव से बातें करने लगी। तभी नींद में बूढ़ी माँ को बोलने की आवाज सुनाई दी तो वह जल्दी से उठ गई और उन्होंने देखा तो उसे माँ पार्वती कहीं दिखाई नहीं दी। झोपड़ी के बाहर आई तो उनके आश्चर्य का ठिकाना न रहा। उसने साथ साथ भगवान शिव और माँ पार्वती को देखा। बूढ़ी माई उनके चरणों में गिर गई और उनकी आंखों से आंसू बहने लगे। तब भगवान शिव ने कहा कि आज तुम्हें जो चाहिए वो मांग लो। तब उस बूढ़ी माई ने कहा, हे देव, मेरे साथ इस झोपड़ी में एक बूढ़ी औरत थी, वह भी आपके दर्शन करना चाहती थी, लेकिन वह कहीं दिख नहीं रही। तब माँ पार्वती ने मुस्कुराकर कहा कि बहन, वह बूढ़ी औरत मैं ही थी। तब बूढ़ी माई ने कहा कि हे भगवान, हे माता, मैंने कभी भी आपकी पूजा पाठ इसलिए नहीं किया कि मुझे बदले में कुछ चाहिए, लेकिन मेरे बेटे बहू कहते हैं कि मुझे जीवन में दुख के सिवा कुछ नहीं मिला, लेकिन आपके पूजा पाठ से मुझे जो खुशी मिली है वह किसी दौलत से कम नहीं है। हे प्रभु, मैं इतना चाहती हूँ कि आपके लिए मेरी भक्ति हर जन्म में इसी तरह बनी रहे। साथ ही मेरे बेटा बहू को सद्बुद्धि मिले ताकि वो भी आपका पूजा पाठ करें। तब भगवान शिव ने कहा, ऐसा ही होगा। फिर भगवान शिव ने बूढ़ी माई से कहा कि तुम एक क्षण के लिए आंखें बंद करो। तब बूढ़ी माँ ने आंखें बंद कर ली। जब आंख खोली तो उसने अप, तो उसने खुद को अपने घर में पाया। उसका टूटा फूटा घर अब सुंदर महल में बदल चुका था। जब बेटा बहू ने अपनी माँ को देखा तो वह उनके चरणों में गिर पड़े और अपनी गलती की क्षमा मांगी और कहा, माँ, ये सब आपके पूजा पाठ और भगवान शिव और माँ पार्वती की कृपा से हुआ है। जब यह खबर गांव वालों को मिली कि बूढ़ी माँ को माँ पार्वती और भगवान शिव के दर्शन हुए हैं तो पूरा गांव उसके दर्शन के लिए उमड़ पड़ा। जब उस नगर के राजा रानी को पता चला तो वह भी उसके दर्शन करने उसके घर आए। फिर राजा ने पूरे नगर में ढिंडोरा पिटवा दिया कि सभी को वैशाखी सोमवार का व्रत करना चाहिए, भगवान शिव की पूजा करनी चाहिए, बड़ पीपल और आंकड़े को सींचना चाहिए। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि आती है। जय हो भगवान शिव की, जय हो माता पार्वती की। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद।